salman khan के ऊपर जब हमला हुआ तो हर कोई ये बात जानना चाह रहा था कि आखिर वो कौन से लोग हैं जिन्होंने salman khan के ऊपर हमला किया, आखिर वो कौन से लोग हैं जिन्होंने एक बार फिर से ये कोशिश की है कि salman khan को जान से मार दिया जाए। इन सभी सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में देंगे, लेकिन अगर आप इन सवालों का जवाब जानना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो आखिर तक देखना होगा। और वीडियो देखने से पहले सबसे पहले News18 India के चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अब तक नहीं किया है तो। अब चलिए आपके इन सवालों का जवाब देते हैं कि आखिर वो कौन से लोग हैं जो salman khan की जान के पीछे पड़े हुए हैं। आप सभी को याद होगा कि दो दिन पहले किस तरीके से salman khan के घर पर जो है फायरिंग की गई। दरअसल दो हमलावर जो है वो पहुंचते हैं salman khan के घर के बाहर सुबह के चार बजे, मोटरसाइकिल पर सवार होकर कैप उन्होंने पहनी हुई थी और अंधाधुंध उनकी तरफ से फायरिंग की गई। करीबन जो बताया जा रहा है कि अभी तक चार से पांच राउंड फायरिंग की गई। इतना ही नहीं, एक गोली जो है जाकर वो लगी गैलेक्सी अपार्टमेंट की उसी दीवार में जहां पर salman khan रहते हैं। हालांकि जब एफएसएल की टीम वहां पर पहुंची, एफएसएल की टीम की तरफ से जांच पड़ताल की गई, तब ये पता चला कि दूसरी गोली salman khan की उसी बालकनी में लगी है जहां पर आए दिन salman khan नजर आते हैं अपने फैंस से मुलाकात करने के लिए, चाहे बर्थडे का मौका हो उनके, ईद हो, दिवाली हो, salman khan आए दिन वहां पर अपने फैंस को ग्रीट करने के लिए पहुंचते हैं। और यही वजह है कि वहीं से खतरे की घंटी बजनी जो है शुरू हो गई थी। हालांकि एफएसएल की टीम जो है जब उसने आगे जांच पड़ताल की तो पता यह भी चला कि एक गोली जो है वो salman khan के घर के अंदर पहुंची है। अब आप ऐसे में समझिए कि हमलावर बहुत अच्छे से ये बात जानते थे कि salman khan जो है वो उस वक्त घर के अंदर ही मौजूद है और इसीलिए सुबह के चार बजे जो है चार से पांच राउंड फायरिंग की गई। हालांकि मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम जो है वो लगातार पूछताछ कर रही थी, हमलावर को ढूंढने की कोशिश कर रही थी, लेकिन आखिरकार उन हमलावरों का पता चल गया है जिन्होंने भाईजान के घर पर जो है गोली चलाई थी। अब मैं आपको बता दूं कि देखिए दोनों शख्स जो है मुंबई क्राइम ब्रांच ने इन्हें गुजरात के भुज से गिरफ्तार किया है। दोनों की पहचान भी की जा चुकी है। दोनों का नाम जो है, एक का नाम विक्की साहेब गुप्ता है तो दूसरे का नाम सागर श्री जोगेंद्र पाल है और दोनों ही बताया जा रहा है कि बिहार के रहने वाले हैं। दोनों की मुलाकात जो है वो हरियाणा में हुई थी। अब दोनों दरअसल लॉरेंस बिश्नोई के गैंग से जुड़े हुए हैं, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। लेकिन देखिए जो जानकारी सबसे इंपॉर्टेंट निकलकर सामने आई है कि जिस पिस्तौल से गोलीबारी की गई थी वो पिस्तौल जो है दोनों ने ही आ, सूरत में एक नदी में गिरा दी थी, जो जानकारी अब तक है। हालांकि अब मुंबई क्राइम ब्रांच के सामने सबसे बड़ी चुनौती है कि आखिर उस पिस्तौल को जो है किस तरीके से ढूंढा जाएगा। इतना ही नहीं, अब इन दोनों से पूछताछ के बाद ये भी पता चलेगा कि आखिर इन्हें किस किसने जो है इस बात के आदेश दिए थे कि आप जो है salman khan के घर पे के बाहर जाकर जो है फायरिंग करें। हालांकि इससे पहले ही कहीं ना कहीं एक केस सुलझता हुआ नजर आया, क्योंकि अनमोल बिश्नोई जो लॉरेंस बिश्नोई का भाई है उसने इस पूरे हमले की जिम्मेदारी ले ली और साफ तौर पर यह कहा कि देखिए अब जो है ये तो सिर्फ एक ट्रेलर था, अभी पूरी पिक्चर बाकी है। जिस तरीके का हाल सिद्धू मूसेवाला का किया गया था उससे भी बुरा हाल salman khan का किया जाएगा। लेकिन इन सब के बीच में अब salman khan के भाई यानी कि अरबाज खान ने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट किया जिसमें उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि देखिए इस पूरी घटना के बाद जो है परिवार स्तब्ध है, डरा हुआ है और हम लगातार मुंबई पुलिस के साथ कॉपरेट कर रही है, जो भी जरूरत होगी मुंबई पुलिस को हम उनके साथ खड़े हुए हैं।